जैहिन दोस्तो स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको गौचिंग पचीस सव वाट प्रेसर वासर के बारे में बताऊंगा और साथ में दोस्तो इसका मैं कंपरीजन भी करूंगा बैलोरेक्स पचीस सव वाट के साथ दोस्तो दोनों में क्या अंतर है आज मैं ये भी बताऊंगा दोस्तो दोनों में इतना डिफरेंस क्यों है लुक इसका दोनों का सेम है फिर भी इतना डिफरेंस क्यों है प्राइज में ये मैं आपको बताऊंगा और इसके साथ में क्या-क्या एक्सेस सीरीज मौजूद है ये भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है तो वीडियो में लास्त तक बने रहीएगा और चलिए दोस्तो मैं आपको गौचिंग 2500 वाट के बारे में थोड़ी बहुत जानगारे देता हूं तो दोस्तो आप यहां पर दे 2500 वाट की तरह ही है अभी मैं आपको बेलोरेक्स 2500 वाट भी दिखा दूंगा ठीक है अभी मैं आपको आगे दिखाता हूं तो यहां पर क्विक कनेक्टर फोम गन शोब डिस्पेंसर यह सारी कुछ चीजे आप देग लिजे इसमें किस तरीके से हैं ठीक है और दोस्तों बे इतने कम प्राइज में ठीक है बेलोरेक्स 2500 वाट लगबग आपको 10,000 की बीच में पढ़ेगा और यह आपको 799 रुपय में पढ़ रहा है ठीक है दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि मशीन एकदम सेमी है लगबग सारी मशीने जो भी आती है प्रेशर वाशर में सब कमपनी अलग-अलग मौडल बनाती है तो अलग-अलग रखती है ठीक है तो आप यहां पर इसमें आप देख सकते हैं उसके साथ में दोस्तों यहां पर एक माइक्रो फाइवर क्लॉथ भी दिया जाता है इस मशीन के साथ तो यह बेस्ट बात है आपके लिए कि आपको एक म 235 लिखा हुआ है दोस्तों मैं आपको बता दू कि प्रेसर वासर सारे कुछ वही रहते हैं बस थोड़े बहुत बदलाव करके कंपनी इधर उधर दिखाती है कि ऐसे नहीं ऐसे है ठीक है तो अभी मैं आपको ले चलता हूं और बैलरॉक्स पची सववाट में दिखाता की अभी मैं आपको बैलरॉक्स पची सववाट में दिखाता हूं कि उसका प्राइज इतना महंगा क्यू है और गोचेंग का प्राइज इतना सस्ता क्यूं है यह दोनों का डिटिक्त का का लुक देख सकते हैं दोस्तो एकदम गोचेंग की तरह ही है ठीक है अब मैं आपको यहाँ पर एक से सीरीज में कुछ बदलाव दिखाता हूँ और दोनों में इतना difference क्यों है prices में ये भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों दोनों का design same ही है लेकिन इसके price में इतना बदलाव क्यों है ये भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है तो यहाँ पर 10 days refundable है one year की warranty है ठीक है ये आप देख लीजे और यहाँ पर सारी कुछ चीज़े दी गई है क्या color है power source क्या है brand क्या है maximum pressure क्या है item weight क्या है ठीक है यहाँ पर सारी कुछ चीज़े detail दी गई है ठीक है अगर आप इसको search करके देखना चाहते हो तो दोस्तों आप search करके इसको नहीं देख पाओगे क्योंकि यहाँ पर search करने पर bellorex 2500 watt आता ही नहीं है ठीक है मैं आपको search करके दिखा देता हूँ bellorex 2500 watt ठीक है तो search में नहीं आता है तो दोस्तों घवराने वाली बात नहीं है मैं इसका लिंक आपको description में दे दूँगा आप वहाँ पर जाकि इसको देख लीजेगा ठीक है यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि bellorex 2500 watt आहीं नहीं रहा है ठीक है तो अभी मैं आपको सारी कुछ चीज़े दिखाता हूँ इसमें एक से सीरिज क्या-क्या अवलेवल है ठीक है तो आप यहाँ पर फोम कैनन देख सकते हैं ठीक है सबसे पहला चीज यहां पर फोम कैनन है और बॉडी है पूरी तो यह सारी कुछ चीज़े अवलेवल है इसके साथ में और यहाँ पर शोप डिस्पेंसर नहीं है और साथ में दोस्तों माइक्रो फैवर क्लॉद भी नहीं है तो मतलब कुछ बदलाव है इसमें और इसका प्राइस क्या है दोस्तों यह भी मैं आपको बताऊंगा तो यहां पर मैं प्राइस आपको दिखा देता हूं और यहां पर आइटम वेट वेगरा यह सब कुछ अगर आप कोई बिजनस स्टार्ट करना चाते हैं तो यह प्रिसरवासर आप ले सकते हो बहुत ही बेस्ट है तो अभी के लिए मैं आपको इसका प्राइस बता देता हूं जब मैं इसको लिया था तो यह 9000 रुपे में पढ़ा था मुझे 8999 रुपे में और अभी इसका प् बैदरुक्स 25 सववाट का रीव्यू देख सकते हैं दोस्तों वीडियो रोक कि आप 25 सववाट का रीव्यू देख लीजेगा और उसके बाद दोस्तों मैं आपको इसका गौचेंग का सर्च करके आपको दिखाता हूं कि यहां पर क्या-क्या बदलाव है और यहां पर गौ कोई जिक्र नहीं है दोस्तों यहां पर लिखा हुआ एड वन एयर एक्सेंडेट वारंटी 1199 रुपे में मतलब दोस्तों आपको 1199 एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा अगर आप वन एयर की सेक्यूटी एमाउंट मतलब वन एयर की प्रोटेक्शन चाहते हैं तो ठीक है तो आप वन एयर का प्रोटेक्शन चाहते हैं अगर तो 1199 रुपे आपको इक्स्ट्रा देना पड़ेगा मतलब 7600 रुपे में आपको 100 रुपे डिलेवरी चार्ज और प्लस 1199 रुपे यह मतलब 1200 यह लगबग दोस्तों 9000 का आपको यह पड़ जाएगा ठीक है तो अगर आप वन एयर की वारंटी चाहते हैं तो गौचिंग में लीजिए 9000 में दोस्तों आपको फुल सट अप मिल जाएगा कारवासिंग का ठीक है और दोस्तों यह गौचिंग का मुझे ठीक लगा कि इन्होंने एवरेज प्राइज रखा है ज्यादा महांगा नहीं लिया है तो यह कोई भी प्रेसर वासर में कोई भी बदलाव नहीं है दोस्तों कोई भी प्रेसर वासर होता है दोस्तों इसमें कोई भी चेंज नहीं होते केवल डिजाइन और मॉडल चेंज कर देते हैं ठीक है तो अभी के लिए मैं आपको यही रिकमेंट करूँगा कि आप गौचिंग लीजिए जो सस्ता है वही चीजी लीजिए ठीक है और दोस्तो अगर आप कोई setup के बारे में जानना चाहते हो water tank cleaning setup या फिर car washing setup कोई भी setup के बारे में जानना चाहते हो आप मुझे comment section में जरूर बताईएगा और दोस्तो वीडियो बारे में जानकारी ऐसे ही देते रहूंगा तो चलिए दोस्तो चलते हैं जै हिन जै भारत मिलते है नेक्ट वीडियो में ठीक है